Hello dear students, myself Prakash Nirmalkar from Sai Krishi coaching institute Bilaspur. आज मैं आपको एग्रीकल्चर के बारे में बताना चाहूँगा, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि एग्रीकल्चर में क्या क्या एग्ज़ाम्स होते हैं, कौन-कौन से एग्ज़ाम्स होते हैं और क्या हमारे लिए इम्पोर्टेंस होती है। जैसे अगर अपन बात करें स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर में सीजी लेवल पे, तो सीजी लेवल पे एक पीएटी का एग्ज़ाम होता है, जो आप सब लोग इसके बारे में जानते होंगे, प्री एग्रीकल्चर टेस्ट, जो इस बार अभी तक तो नहीं हुआ है, अब आगे का तो पता नहीं है ना। तो इस बारे में ज़रूर मैं पीएटी के बारे में भी आपको मैं बताऊंगा। पीएटी में मेनली क्या होता है अगर अपन बात करें तो तीन सब्जेक्ट का उसमें से क्वेश्चंस आता है। जैसे अगर अपन देखें तो मेनली जो मेन सब्जेक्ट होता है हमारा क्रॉप प्रोडक्शन एंड हॉर्टिकल्चर का, इसमें फसल उत्पादन और उद्यान शास्त्र के बारे में नॉर्मल से जो अपन इलेवेंथ और ट्वेल्थ का जो कोर्स सिलेबी होता है उसी में से कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। और दूसरा अगर सब्जेक्ट की बात करते हैं अपन animalhusbandry की या पशुपालन जिसको अपन बोलते हैं हिंदी में, तो वो भी उसमें से भी जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के ही ज़्यादातर जो हमारे पोर्शंस होते हैं उन्हीं में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और अगर तीसरे अगर अपन सब्जेक्ट की बात करते हैं तो वो है एलिमेंट ऑफ साइंस जिसको बोलते हैं, उसमें पीसीएमबी भी बोलते हैं कुछ बच्चे आजकल शॉर्ट्स में, तो उसमें जो है ट्वेंटी ईच जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स बायो से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले एक छोटा सा बात कहना चाहूँगा। जैसे आप एग्रीकल्चर के स्टूडेंट्स हैं, एग्रीकल्चर कम्प्लीटली जो है प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट है। अगर एग्रीकल्चर पे अपन ध्यान देते हैं तो मान लो जैसे एग्रीकल्चर पे प्रैक्टिकल की बात करें तो हमारी जो सारी चीज़ें हैं एग्रीकल्चर में वो हमारे सराउंडिंग्स होते हैं, चारों तरफ वो होती हैं। जैसे मैं बहुतों स्कूल में गया हूँ, वहाँ मैं क्लास लिया हूँ, तो मैं देखा हूँ कि बच्चे छोटी-छोटी डेफिनेशंस जैसे सिंचाई की परिभाषा, इरिगेशन की डेफिनेशन तक याद करते हैं। तो इरिगेशन की डेफिनेशन क्या हमको याद करने की ज़रूरत है? क्या हम नहीं जानते हैं कि सिंचाई क्या होता है? क्या हमको इस चीज़ को रटना चाहिए कि इरिगेशन क्या होता है, what is irrigation? क्या हमको ये रटना चाहिए? मैं देखता हूँ बच्चे जैसे एग्जाम्स आते हैं, ट्वेल्थ अभी बोर्ड एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ था कुछ दिन पहले, तो मैं ज़्यादातर बच्चों को देखता हूँ जैसे ही एग्ज़ाम आता है वो क्वेश्चन उठाते हैं, पहला चैप्टर है इरिगेशन एंड ड्रेनेज, वो उठा के रटना स्टार्ट कर देते हैं कि सिंचाई क्या होता है। और उसमें एक ही चीज़ जो बुक में जो डेफिनेशन लिखा रहता है कि पौधों को कृत्रिम रूप से जल देना ही सिंचाई कहलाता है, इंग्लिश में अगर बोले तो artificial application of water is called irrigation. क्या यही डेफिनेशन ही इरिगेशन होगा क्या? इसके अलावा भी तो बहुत सारे डेफिनेशंस हो सकते हैं जो हम जानते हैं। अगर अपन किसान को पूछते हैं या किसान हमसे कोई गाइड लेता है, क्योंकि एग्रीकल्चर एक प्रैक्टिकल नॉलेज का कोर्स है, तो क्या हम किसान को यही बोलेंगे कि पौधे को कृत्रिम रूप से जल देना सिंचाई कहलाता है?
क्या हमको आज भी ये जानने की ज़रूरत है कि सिंचाई क्या होता है, ये किसानों को बताने की ज़रूरत है या हमको रटने की ज़रूरत है? हम पढ़ते भी थे एडवांटेजेस ऑफ इरिगेशन, सिंचाई से क्या लाभ है, ये सारी चीज़ें हमको पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं, ये सब चीज़ें हम जानते हैं। अगर हम उस डेफिनेशन को पौधे को कृत्रिम रूप से जल देना सिंचाई कहलाता है ही ना लिखकर और अपने लैंग्वेज में भी अगर लिखते हैं तो भी हमको जो दो नंबर डेफिनेशन का है वो हमको पूरा मिलेगा। तो हमको इस चीज़ पे फोकस करनी चाहिए कि जो एग्रीकल्चर में हमारी सराउंडिंग्स चीज़ें हो रही हैं वो क्या-क्या हो रही हैं। ज़्यादातर मैं स्टूडेंट्स को देखा हूँ एग्रीकल्चर की हर एक चीज़ को रटने की कोशिश करते हैं। हर एक चीज़ रटने से आप किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम को फाइट नहीं कर सकते हैं। आप परसेंट बना सकते हैं, ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, लेकिन आप कंपटीशन एग्ज़ाम फाइट नहीं कर सकते हैं। अगर आपको कंपटीशन एग्ज़ाम फाइट करना है तो उन चीज़ों के बारे में जानना पड़ेगा, हमको छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में जानना पड़ेगा एक्चुअल में होता क्यों है। जैसे अपन सब जानते हैं कि टमाटर लाल रंग का होता है, लेकिन जैसे ही अपना एग्ज़ाम आता है, जैसे पीएटी होना है, तो अपन क्या करना स्टार्ट कर देते, रटना स्टार्ट कर देते हैं कि टमाटर में लाल रंग लाइकोपिन के कारण होता है, टमाटर में लाल रंग लाइकोपिन के कारण। ये हमको क्या रटना चाहिए? ये तो हमारे अंदर नेचुरल हमारे माइंड में होना चाहिए कि भाई हमको जानने की हमारे अंदर इच्छा होनी चाहिए कि वाकई में टमाटर में लाल रंग क्यों होता है। अगर ये हमारे मन में अगर जानने की इच्छा हो तो हमको याद करने की ज़रूरत ही नहीं है कि हाँ भाई अगर हमको पता है कि मिर्ची खाने से तीखा लगता है, क्यों लगता है तीखा, हमको ये क्यों लगता है ये हमको जानना चाहिए, ना कि हमको रटना चाहिए कि मिर्च में कैप्साइसिन एक पिगमेंट होता है, इसके कारण से हमको तीखा हो लगता है, या जो ग्रीनीनेस होता है, हरापन होता है, वो होता है। तो ये क्या ज़रूरी है क्या कि हम उसको हर एक चीज़ को हम रटते रहें? तो हमको इस चीज़ पे फोकस करना चाहिए कि हमको हर चीज़ को ना रट के कुछ चीज़ों को जानने के पर्पज़ से देखना चाहिए। तो हमारे बहुत सारे क्वेश्चन जो है इजीली सॉर्ट आउट हो जाते हैं और इजीली हम उसके लिए जो है आगे बढ़ सकते हैं। तो मैं आपको इसी पार्ट में से मैं आपको animal science के बारे में थोड़ा सा इंट्रो देना चाहूँगा, इंट्रोडक्टरी क्लास के रूप में बताना चाहूँगा कि जैसे अपन animal science की बात करते हैं, पशुपालन की बात करते हैं, बहुतों को तो मैं देखा हूँ बच्चों को आज भी एग्जाम्स होते हैं तो काऊ और बफेलो में डिफरेंस पढ़ के याद करते हैं कि गाय और भैंस में क्या अंतर होता है। उसमें भी कुछ वैसे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको तीन सब तीन डिफरेंस से ज़्यादा डिफरेंस नहीं पता होता है। हम बचपन से देखते आ रहे हैं कि गाय कैसी होती है, भैंस कैसी होती है, उन दोनों के बीच में क्या स्ट्रक्चरल डिफरेंस है, क्या एनाटॉमिकल डिफरेंस है, ये हम इसको देखते आ रहे हैं। तो क्या हमको ये पढ़ना चाहिए? किसी भी स्टूडेंट से पूछोगे कि गाय और भैंस में क्या डिफरेंस है, आप अपने मन में एक बार जो है रिवाइज करके देख लीजिए, आप किसी से भी पूछ के देखिएगा तो सबसे पहले यही बोलते हैं कि गाय और भैंस में मेन अंतर ये है कि गाय जो है सफ़ेद होती है और भैंस काली होती है। क्या ये सही डिफरेंस है?
क्या हम इस बेसिस पे डिफरेंस करेंगे कि गाय और भैंस में ये अंतर होती है? बहुत सारी अंतर होती है, वो चीज़ें हमको जाननी चाहिए। इंसान गाय के बारे में ही जो है पूरा नहीं जान पाता है, अगर गाय के बारे में भी जानता है तो ईज़िली वो animal science में आराम से उसको कंप्लीट कर सकता है और उसको अच्छे से निकाल सकता है। animal science में कुछ रहने को खास रहता नहीं है। हमारा मेन एनिमल में अगर देखा जाए तो तीन ब्रांचेस होती है। एक तो हो जाता है मेन animalhusbandry, जिसमें अपन मेनली काऊ, गाय, बफेलो, भैंस, शिप, भेड़, गोट, बकरी, इनके बारे में ही पढ़ते हैं। कुछ पोर्शन पिग का भी है, सुअर के बारे में भी कुछ ब्रीड्स वगैरह पढ़ते हैं मेनली। और दूसरे पोर्शन में अगर बोला जाए तो dairy के बारे में होती है। dairy मीन्स ये काऊ से जो हमको इकोनॉमिकल प्रोडक्ट मिलता है, जैसे मिल्क हो गई, मिल्क से बने हुए प्रोडक्ट हो गए, जिसको milkproduction बोलते हैं। ये भी दो पोर्शन में होता है, milkproduction वन और milkproduction two. Milkproduction one और milkproduction टू में जो है मिल्क और उसके कंपोजिशंस और मिल्क किससे बना है, कैसे बना है, इसके बारे में अपन पढ़ते हैं। अगर उसके बाद अगर बात करते हैं तो उसमें कुछ पोर्शन poultryfarming की आती है। poultryfarming मतलब मुर्गी पालन। मुर्गी पालन की अगर अपन बात करते हैं तो मुर्गी पालन में ज़्यादातर, मुर्गी पालन में poultryfarming में सिर्फ ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ पोल्ट्री या मुर्गियों का ही स्टडी करते हैं, उसमें और भी कई बर्ड्स हैं, जैसे पिजन है, कबूतर है, पिकॉक है, मोर जिसको बोलते हैं, इसका भी अध्ययन जो है poultryfarming के अंतर्गत किया जाता है। तो मेनली अगर मैं इन सब का शॉर्ट में बताना चाहूँ तो animal science सबसे इजी सब्जेक्ट और सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हम किसी एनिमल के बारे में जानते भी नहीं हैं। गाय हमारे आसपास में होती है, गाय को हम देखते हैं, गाय लगभग गाय को हम जो है स्ट्रक्चरली अगर देखा जाए तो हम उसके हर एक पार्ट को बॉडी का जानते हैं। गाय भी इंडिया में दो टाइप की होती है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे बहुत ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनको काऊ का भी फुल फॉर्म नहीं पता होगा। काऊ को भी पूरा नाम से जाना जाता है, सी ओ डब्ल्यू जो होता है काऊ, उसको कैटल ऑफ विजडम के नाम से जाना जाता है। विजडम का यहाँ पे मीनिंग, कई मीनिंग निकलता है, लेकिन जहाँ तक मैं जानता हूँ और मैंने जहाँ तक अध्ययन किया है उसके अकॉर्डिंग विजडम का मतलब एक पवित्र मन से होता है, इसलिए जो है काऊ को कैटल ऑफ विजडम के नाम से जाना जाता है। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे कि काऊ को सिर्फ काऊ इसलिए बोला जाता है क्योंकि उसको डिनोट करके कैटल ऑफ विजडम के नाम से जाना जाता है। काऊ दो टाइप्स की होती है जनरली, एक होती है इंडियन और एक होती है एग्जॉटिक। मैं काऊ पे इसलिए फोकस कर रहा हूँ क्योंकि कम्प्लीटली animal science जो है सेवेंटी परसेंट काऊ के ऊपर डिपेंड है, इसलिए मैं काऊ पे फोकस करके मैं आपको प्राइमरी तौर पे कुछ जितनी भी में से हो पाएगी मैं बताने की कोशिश करूँगा। जैसे काऊ के बारे में मैं बता रहा था तो काऊ दो टाइप्स के होते हैं, एक इंडियन होते हैं, एक एग्जॉटिक होते हैं। तो एक भारतीय गाय होती हैं, एक विदेशी गाय होती है। इसमें भी लोगों को डिफरेंस नहीं पता, इसके पीछे भी एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है।
जैसे अगर अपन बात करते हैं इसको, अगर मेन अगर डिफरेंस कहा जाए कि काउ, इंडियन काउ और एग्जॉटिक काउ में क्या डिफरेंस है। इंडियन काउ और एग्जॉटिक काउ में मेन डिफरेंस ये है कि इंडियन काउ में जो है हम्प पाया जाता है, जिसको कुबड़ बोलते हैं, और एग्जॉटिक काउ में हम्प या कुबड़ नहीं पाया जाता है। ये मेन डिफरेंस होता है। सारे रिसर्चेस, सारी टेक्नोलॉजीज, सारे क्रॉसिंग्स जो है अच्छे अच्छे रिसर्च इंस्टीट्यूट्स अराउंड वर्ल्ड, पूरे विश्व में जो है कोशिश करके देखी जा चुकी है, लेकिन गाय के milkproduction तक को डबल किया जा सका है, लेकिन आज तक विदेशी गाय में हम्प जो है डेवलप नहीं किया जा सकता। ये मेन डिफरेंस होता है काउ और इंडियन काउ और एग्जॉटिक काउ में। ये आप ध्यान में रखेंगे कि जो हम्प होता है उस हम्प का ऐसे ट्रेडिशनल तौर पे अगर कंपेयर करें तो उसकी तुलना जो है मंदिर के गुम्बद से की जाती है। उसकी भी जो स्ट्रक्चर होती है वो ऐसे बेल शेप में, अपोजिट बेल शेप में कहा जाए तो होती है, जैसे मंदिर का जो गुम्बद होता है, इसलिए उसकी तुलना उससे की जाती है। ये जो स्ट्रक्चर है, जो मस्कुलर स्ट्रक्चर बोलते हैं, मांस नुमा जो भाग होता है, वो स्ट्रक्चर जो है विदेशी गायों में नहीं पाया जाता है। ये आप ध्यान में रखेंगे, ये मेन डिफरेंस होता है। और इसी नस्ल जो है, इसी कारण से जो है इंडियन काउ की अपनी अलग इम्पोर्टेंस होती है। इंडियन काउ जो है क्वालिटी वाइज जो है दुनिया की सबसे अच्छी गाय होती है। क्वांटिटी वाइज बहुत सारी गायें हैं, जैसे एच एफ है, जो है गिर है, जर्सी है, और जो है ब्राउन स्विस है। क्रॉस ब्रीड्स में अपन जाते हैं तो वो बहुत सारे ब्रीड्स हैं जो दुनिया भर में पॉपुलर हैं ड्यू टू milkproduction. तो वो अपन उसको अगर क्वाली, क्वालिटी बेसिस पे अगर देखेंगे तो इंडिया की ब्रीड्स जो है सबसे अच्छी मानी जाती है। जैसे साहीवाल किस्म की गाय, वो गाय जो है सबसे अच्छे दूध के लिए जानी जाती है, ठीक है। साहीवाल किस्म की जो नस्ल होती है, मांटगोमरी पाकिस्तान उसका ओरिजिन रीजन अपन मानते हैं। तो ये जो गाय होती है साहीवाल, उसका मिल्क जो है सबसे अच्छे क्वालिटी का माना जाता है। ऐसी ऐसी बहुत सारे अपने जैसे ब्रीड्स होते हैं, जैसे देवनी हो गई, साहीवाल हो गई, गिर गाय हो गई, अंगोल गाय हो गई, ये सारे हैं। उसके अलावा जैसे कुछ ड्राफ्ट ब्रीड्स होते हैं जो बोझा ढोने वाले होते हैं, जैसे कॉन्क्रेज ब्रीड होती है, वो भी बोझा ढोने में या सबसे ड्राफ्टिंग के लिए बेस्ट ब्रीड होती है। ये कॉन्क्रेज जो ब्रीड होती है वो इंडियन ब्रीड्स में सबसे हैवी ब्रीड्स होती है। कुछ ड्यूल पर्पस ब्रीड्स भी होती है, जिसमें हरियाणा है, थार पारकर है, ये सारी ब्रीड्स आती हैं। तो ये सब काउ की ब्रीड्स हैं। अलग अलग रीजन में अलग अलग प्रकार की जो काउ की ब्रीड्स होती है, उसी के बेसिस पे काउ के ब्रीड्स को अलग अलग डिफाइन किया गया। मैं आपको यहाँ पे इंडियन और एग्जॉटिक के बारे में बता रहा था। तो ये जो दो मेन डिफरेंस होता है जो मेन डिफरेंस होता है वो हम्प का ही होता है। जो जनरली जो देसी काऊ होते हैं, दूसरे डिफरेंसेस पे अगर अपन जाते हैं तो जो जनरली जो देसी काऊ होती हैं वो प्रोडक्शन वाइज जो है एग्जॉटिक के कंपेयर में कम होती हैं, विदेशी गायों की तुलना में वो थोड़ा से कम दूध देती है। लेकिन अगर अपन देसी गाय की बात करते हैं तो देसी गाय के दूध जो है क्वालिटी वाइज जो देखा जाए तो वो बहुत अच्छी होती है। जो विदेशी गायें होती हैं उनके मिल्क में जो न्यूट्रिएंट्स होती है, जैसे फैट हो गया, एस एन एफ हो गया, इनकी अमाउंट जो है as compare to indigenous milk या देसी गायों की मिल्क की तुलना में जो होती है वो कम होती है। ये जो डिफरेंस होता है क्वालिटी और क्वांटिटी का डिफरेंस होता है। उसके अलावा अगर अपन बात करते हैं, जैसे मैं ब्रीड्स के बारे में बता रहा था, तो छत्तीसगढ़ में भी एक ब्रीड होती है जिसको कोसली कहते हैं। इसका दो चीज़ से इसका रिलेशन होता है। एक तो छत्तीसगढ़ को पहले दक्षिण कौशल के नाम से जाना जाता था, इसलिए भी यहाँ के ब्रीड को कौशली करके जाना जाता है। और कुछ लोग का ये भी कहना है कि जो इंडियन का सॉरी जो छत्तीसगढ़ का जो काऊ होता है वो माँ कौशल्या, जो श्री राम की जो माता जी थी, उनके नाम पे भी उनका नाम रखा गया है कौशल्या के नाम पे, इसलिए भी कौशली के नाम से जाना जाता है। ये दो रीज़न हैं। लेकिन ओवरऑल अगर अपन देखा जाए तो छत्तीसगढ़ के जो काऊ की ब्रीड होती है उसको कोसली के नाम से जाना जाता है। ऐसी एक ब्रीड होती है गोट में, बकरी में जो ब्रीड होती है, बकरी में जो ब्रीड होती है उसको अंजूरी के नाम से जाना जाता है। जो छत्तीसगढ़ में जो बकरी की जो नस्ल होती है उसको अंजोरी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ज़्यादातर जो एनिमल या जो वेटनरी का सेंटर है अपने यहाँ छत्तीसगढ़ में वो अंजोरा दुर्ग में स्टेब्लिश है। जहाँ जो भी उसके ऊपर रिसर्चेस हो रही हैं पशुओं के ऊपर वो अंजोरा दुर्ग में हो रही है, इसलिए जो है जो गोट का जो ब्रीड है उसको जो है अंजोरी के नाम से जाना जाता है। वो आगे अपन और जब कभी ब्रीड्स के ऊपर किसी चैप्टर में अपन डिस्कस करेंगे तो मैं उसमें इसको क्लियर कर दूंगा। तो ये कुछ ब्रीड्स की और काऊ की बातें हो गई। काऊ और बफेलो में भी मेन डिफरेंस कुछ ऐसे ही होते हैं। काऊ में जो है जनरली देखा जाए तो अपन सिर्फ कलर के बेसिस पे डिफरेंसेस नहीं बता सकते कि काऊ और बफेलो में ये ये डिफरेंस होता है, ठीक है। तो अगर मेन डिफरेंस की अगर बात करें काऊ और बफेलो में, तो उसमें जो है ड्यूलैप नहीं पाया जाता है। बफेलो जो होती है उसमें गलकंबल जिसको बोलते हैं, ड्यूलैप जो गले के नीचे जो एक मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है वो जो है बफेलो में एब्सेंट होता है और वो चीज़ें जो है काऊ में पाई जाती है। ये एक मेन डिफरेंस होता है काऊ और बफेलो में कि बफेलो में जो है वो मस्कुलर स्ट्रक्चर जो ड्यूलैप कहा जाता है इंग्लिश में, हिंदी में गलकंबल पाया जाता है, वो एब्सेंट होते हैं। एक ब्रीड होती है जाफराबादी बफेलो की ब्रीड होती है, भैंस की ब्रीड होती है जाफराबादी, उसमें कभी-कभी देखा गया है कि उनका जो ये नेक का पोर्शन होता है, वो जो गलकंबल वाला जो पोर्शन होता है, हालांकि बफेलो में एब्सेंट होता है, लेकिन वो जो जाफराबादी ब्रीड होती है उसमें वो थोड़ा सा डेवलप्ड होता है, वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ होता है। तो एक ब्रीड के नाम से क्वेश्चन भी आता है कभी-कभी कि कौन सी भैंस है जिसके, जिसमें गलकंबल पाई जाती है या जिसका ड्यूलैप जो है, जो है डेवलप्ड होता है। तो वो आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, वो एक एक्सेप्शंस है कि जो जाफराबादी ब्रीड होती है उसमें जो है गलकंबल जो है छोटे प्रारूप में पाया जाता है। तो ये काउ और बफेलो में मेन डिफरेंस ये होती है। और दूसरे अगर डिफरेंस की अगर बात करें तो गेस्टेशन पीरियड हो गया, जिसको अपन गर्भकाल बोलते हैं। काउ जो है, गाय जो है बच्चे देने में जो है 281 या 283 डेज़ का टाइम लेती है। बफेलो जो है 307 से 310, 307 टू 310 डेज़ का समय लेती है। अगर मंथ वाइज भी कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि काउ कितने महीने में, कितने महीने कितने दिन में बच्चे देती है, तो वो ये 9 मंथ 9 डेज आप याद रखेंगे। और बफेलो को अगर पूछते हैं तो 10 मंथ 10 डेज, ये नॉर्मल सी चीज़ें हैं। ये जनरल इन्फॉर्मेशन जो एनिमल्स का है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि काउ में कितनी दांतें होती हैं, कितने बोन्स होती हैं, काउ के बच्चे को क्या बोलते हैं, भैंस के बच्चे को क्या बोलते हैं, काउ के मांस को क्या बोलते हैं, भैंस के मांस को क्या बोलते हैं। ये सब चीज़ें याद करने की नहीं है। हम कॉमन टर्म्स में भी सुनते हैं कि कहीं कहीं सुनते हैं कि यहाँ बीफ पार्टी हुआ, यहाँ बीफ पार्टी हुआ, तो वो बीफ मतलब क्या होता है? क्या हमको ये जानने की ज़रूरत है कि बीफ मतलब क्या होता है? क्या हमको याद करना चाहिए? मैं अभी भी देखता हूँ बच्चे से कभी क्लास में पूछ देता हूँ कि काऊ के मीट को क्या बोलते हैं, तो बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, बीफ या बफिन, बफिन बीफ, ये कभी-कभी बच्चे बता भी नहीं पाते हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं वो जो है याद करने या रटने वाली चीज़ें नहीं हैं, ये माइंड में स्टैब्लिश करने वाली चीज़ें हैं। ये आप इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। और अगर अपन अब आगे बात करते हैं, जो एनिमल में ही अगर अपन बात करते हैं, ये तो हो गई ब्रीड्स की बात और काउ बफेलो की बात और ये थोड़े से जनरल इन्फॉर्मेशन। काउ के जैसे बच्चे होते हैं, जनरल इन्फॉर्मेशन में अगर अपन बोलते हैं तो काउ के जो बच्चे होते हैं उसको काफ बोलते हैं, बछड़ा जिसको बोलते हैं। काउ बफेलो में बफेलो काफ बोलते हैं, गोट में किड बोलते हैं, शिप में लैम्ब बोलते हैं। ये सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। ये इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ क्योंकि इनकी आपको आगे ज़रूरत पड़ेगी। आप जो है नॉर्मल टॉक भी करते हैं, कॉमन टॉक भी करते हैं किसी अपने फ्रेंड से, तो ये इन सब टर्म्स में बात किया करो कि भाई ये काफ है या ये पिगलेट है या ये जो है किड है या ये जो है लैम्ब है। ये सब चीज़ें याद करने की चीज़ें नहीं होती है। ये सब चीज़ें तो अपन बचपन में थर्ड स्टैंडर्ड में बच्चे पढ़ते हैं कि भेड़ के बच्चे को लैम्ब बोलते हैं, शिप के बच्चे, गोट के बच्चे को किड बोलते हैं। ये सब चीज़ें छोटे-छोटे क्लास की बातें हैं, ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। गेस्टेशन पीरियड हो गया, जैसे काउ में गेस्टेशन पीरियड 281 से 283 डेज होता है, बफेलो में थ्री टेन, थ्री सेवन से थ्री टेन डेज होता है, गोट में 148 डेज होता है, शिप में 150 डेज होता है, ये पिग में 114 डेज होता है। ये सब छोटी-छोटी क्वेश्चंस हैं जो इम्पोर्टेंट है और पूछे जाते हैं, और इसको जो है आपको बार-बार याद करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे जब क्वेश्चंस होते हैं वो अपने अगर रूम पार्टनर्स हैं, अगर हॉस्टल में आप रह रहे हैं तो रूम पार्टनर्स हैं, उनसे डिस्कस करके याद कर सकते हो। आप अगर इन छोटी-छोटी चीज़ों को रटने की कोशिश करोगे तो ये आपके लिए ठीक नहीं होगा। तो अगर, अगर अपन आगे बात करते हैं, जैसे ये तो हो गई अपन जनरल इन्फॉर्मेशन की बात, स्ट्रक्चरल स्ट्रक्चर की बात करते हैं, बॉडी स्ट्रक्चर की बात करते हैं, एनाटॉमी की बात करते हैं। एनिमल एनाटॉमी एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है एनिमल की अगर अपन बात करते हैं तो। एनिमल एनाटॉमी में जो काउ का इंटरनल सिस्टम होता है या एनिमल का जो इंटरनल सिस्टम होता है और जो एक्सटर्नल सिस्टम होता है उसके बारे में स्टडी करते हैं। इंटरनल सिस्टम मीन्स जैसे अपन डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, डाइजेशन करते तो अपन गाय को देख नहीं सकते, तो वो इंटरनल सिस्टम जैसे जो है डाइजेशन सिस्टम हो गया, या अपन मिल्क सिक्रेशन सिस्टम हो गया कि मिल्क कैसे बनता है, कैसे let down होता है और कैसे टीट्स के माध्यम से वो जो है एक्सक्रीट होता है, वो हो गया। Blood circulation system, respiration system, ये सब इंटरनल सिस्टम है जिसको अपन जो है नेकेड आई से या देख नहीं सकते, सिर्फ अपन इसको एज्यूम कर सकते हैं कि ऐसा होता होगा। और एक्सटर्नल सिस्टम की बात अगर अपन करते हैं तो एक्सटर्नल सिस्टम में कुछ खास रखा नहीं है, इसमें बॉडी पार्ट्स आते हैं जैसे हेड, थोरेक्स, हेड हो गया, हेड के क्या फंक्शंस है, जैसे हॉर्न्स हो गए, गाय के सिर में सिंग होते हैं, हॉर्न्स बोलते हैं उसको, तो उसकी क्या क्या फंक्शन है, तो सीधी सी बात उसको तो आप लोग भी जान रहे थे, गाय जो है अपने सेल्फ को सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए उस हॉर्न्स का यूज़ करती है। इंटरनल सिस्टम में अगर अपन बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम एक बहुत इंपॉर्टेंट सिस्टम होता है जिसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस हर साल आते हैं। उसमें भी मेन पार्ट होता है उसके स्टमक का, जो उनका जो स्टमक होता है वो फोर पार्ट में डिवाइड होता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर अपन डिस्कस में डिटेल में डिस्कस अपन किसी क्लास में करेंगे, जब मैं उसमें आपको डिटेल में बताऊंगा कि एनाटॉमी क्या होता है। लेकिन ये जो उनका एनाटॉमी से अगर अपन मेन अगर देखा जाए तो मिल्क सिक्रेशन सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम, ये दो सिस्टम जो है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और हर साल पीएटी में जो है इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हालांकि ये इलेवेंथ के पोर्शन में है, ये जो है इलेवेंथ के कोर्स में है, लेकिन ये जो क्वेश्चंस हैं, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस है वो पीएटी में हो, चाहे आईसीएआर में हो, चाहे बीएचयू में हो, या किसी भी एग्रीकल्चर रिलेटेड एंट्रेंस एग्जाम हो या रिक्रूटमेंट एग्जाम हो, इसमें पूछी जाती है। तो आप इस पर भी थोड़ा सा फोकस करेंगे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है। अगर इलेवेंथ वाले स्टूडेंट्स भी अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनको भी ये पता होना चाहिए कि ये जो चैप्टर आप पढ़ रहे हो वो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। जो आपका एनिमल एनाटॉमी, वो दो चैप्टर में I think divide है, एक इंटरनल एनाटॉमी में है और एक एक्सटर्नल एनाटॉमी में है। जो आगे आप लोग पढ़ोगे उसको आप इसको थोड़ा सा केयरफुली पढ़ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होती है। ठीक है, तो ये तो हो गई एनाटॉमी की बात। एनाटॉमी के अलावा भी बहुत सारे उसमें जैसे ब्रीड्स तो बता दिया मैं, एनाटॉमी हो गया, जनरल इन्फॉर्मेशन हो गया, ब्रीडिंग, एनिमल ब्रीडिंग भी जो है ये इलेवेंथ का चैप्टर है, लेकिन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एनिमल ब्रीडिंग से ही हर साल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे ज़्यादातर मैं देखा हूँ कि उसमें इन ब्रीडिंग और आउट ब्रीडिंग में डिफरेंस तक पूछा जाता है, उसमें भी बच्चे लोग को कन्फ्यूज़न होता है। तो ये जो ब्रीडिंग का चैप्टर है उसको भी आप जो है थोड़ा सा फोकस करके थोड़ा अच्छे से ध्यान लगा के पढ़िएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होते हैं जो है कंपटीशन बेसिस पे। ये जो माइनर माइनर छोटी छोटी एग्जाम्पल्स जैसे उसमें दिया होता है कि इन ब्रीडिंग का क्या एग्जाम्पल्स है, इन ब्रीडिंग के टाइप्स में जो है क्लोज ब्रीडिंग क्या होता है, लाइन ब्रीडिंग क्या होता है। फिर अगर अपन बात करते हैं तो क्रॉस ब्रीडिंग की बात करते हैं या आउट ब्रीडिंग की बात करते हैं। आउट ब्रीडिंग में भी उसके पांच टाइप से पढ़ते हैं, आउट क्रॉसिंग हो गया, हाइब्रिडाइजेशन हो गया, ग्रेडिंग अप हो गया, क्रॉस ब्रीडिंग हो गया। ये जो चीज़ें हैं ये सब आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रखती है, तो आप इसको भी थोड़ा सा केयरफुली पढ़ेंगे। और ये बहुत ईजी है, बहुत ही ईजी है, आप थोड़ा सा मन लगा के अगर पढ़ेंगे तो इसको पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और सबसे स्कोरिंग सब्जेक्ट है। इसमें बच्चे 99 तक जो है मार्क्स लेके आए हुए हैं ट्वेल्थ में। और जो है कंपटीशन में भी अगर देखा जाए तो इस साल तो एग्ज़ाम अभी तक हुआ नहीं है, लेकिन 2019 की अगर अपन बात करते हैं तो भी बच्चे जो है आउट ऑफ 60 59 तक मार्क्स कवर किए हैं। और जहाँ तक मेरे को जान रहा हूँ मैं, 2017 में एक स्टूडेंट था, वो आउट ऑफ 60 60 मार्क्स कवर किया था animal science में। उसका ओवरऑल 30 रैंक लगा था। उमेश बरेठ नाम है, हमारे कोचिंग का स्टूडेंट था वो, अभी Raipur igkv कॉलेज में पढ़ाई कर रहा है, आप चाहो तो उससे पूछ सकते हो। तो ये जो चीज़ें हैं इसके ऊपर अपने को फोकस करनी है। दूसरा अगर अपन बात करते हैं एनिमल में ही ब्रीडिंग हो गया, ब्रीडिंग के बाद एनिमल राशन हो गया, ट्वेल्थ वालों का फर्स्ट चैप्टर है I think, और ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है, बहुत ही ईजी चैप्टर है सॉरी। इसमें भी ज़्यादातर क्या होता है, उसमें एक कैलकुलेशन आता है पाँच नंबर का, वो परमानेंट क्वेश्चन है कि काउ का जो है डाइट कैलकुलेशन बोलते हैं, आदर्श आहार की गणना करना, कैलकुलेशन ऑफ आइडियल राशन जिसको बोलते हैं, वो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और बहुत ही ईजिली बन जाता है। तो वो उसको भी अपन बनाने के लिए ट्राई करेंगे जब कभी भी डाइट का या राशन का अपन जो है क्लास कंटिन्यू करेंगे उस टाइम पे। उसके बाद अगर अपन बात करते हैं तो राशन हो गया, ब्रीड्स हो गया, ब्रीड्स के बाद एनिमल जो वेटनरी के लिए इक्विपमेंट यूज़ होते हैं, बहुत सारे इक्विपमेंट जैसे जो उनके वेटनरी के लिए या उनके चिकित्सा के लिए जिसको बोलते हैं उपयोग होते हैं। जैसे अपन देखा जाए तो जैसे ट्रोकर एंड कैन्यूला होता है, एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट होता है, इक्विपमेंट होता है। इसका यूज़ तो मेरे ख्याल से सब लोग जान रहे होंगे कि काउ में डिसीज़ होती है, एक अफरा डिसीज़, जिसमें जो क्या होता है काउ को अगर ज़्यादा जूसी फॉडर दे देते हैं, ज़्यादा रसीला चारा दे देते हैं तो उनको डाइजेस्ट करने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो उसको निकालने के लिए उसके कारण से उसके जो र्यूमेन होता है, फर्स्ट स्टमक को र्यूमेन बोलते हैं, तो जो र्यूमेन में क्या हो जाता है, उसके र्यूमेन में स्टमक में जो है गैस बन जाता है। उस गैस को बाहर निकालने के लिए जो है क्या करते हैं, उस ट्रोकर एंड कैन्यूला नामक इक्विपमेंट का यूज़ करते हैं। तो ये, ये सब जो इंस्ट्रूमेंट, उसके अलावा भी बहुत सारे टीट साइफन हैं जो है, अगर कभी काउ को मैस्टिटिस डिसीज हो गया, थनैला रोग जिसको बोलते हैं, वो अगर हो गया तो उसमें जो ब्लॉकेज क्रिएट होता है जिससे मिल्क जो है टीट से जो है निकलना बंद हो जाता है, अयन से जो है दूध आना बंद हो जाता है। तो उस रुके हुए दूध को निकालने के लिए जिस इक्विपमेंट का यूज़ किया जाता है उसको टीट साइफन करते हैं। उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे उपकरण हैं जिसका जो है विजाइनल स्पेकुलम हो गया और जो है बहुत सारा और इक्विपमेंट है जिसका उपयोग जो है जैसे बर्डिजो का स्ट्रेटर हो गया, डी हॉर्नर हो गया, ये सारे इक्विपमेंट्स का यूज़ जो है वेटनरी में किया जाता है। और ये जो है ये भी जो है पांच, इस मेरे ख्याल से ये कई बार ऐसे क्वेश्चंस आते हैं और इससे क्वेश्चंस आते ही हैं पीएटी में कि ट्रोकर एंड कैन्यूला का क्या यूज़ है या बर्डिजो कैस्ट्रेटर का क्या यूज़ है। ये सब चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। उसके अलावा अगर अपन बात करते हैं इसमें dairy की, dairy में मिल्क प्रोडक्ट्स की ज़्यादातर क्वेश्चंस होते हैं। dairy पोर्शंस में देखा जाए तो dairy में पहला चीज़ ये होता है कि दूध कैसे बनता है। दूध मेरे ख्याल से जो मिल्क का जो फॉर्मेशन है वो एक बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट टॉपिक बनता है एग्ज़ाम्स के पर्पज़ से देखा जाए तो, कि कैसे जो है दूध का फॉर्मेशन होता है और कैसे मिल्क का जो है let down होता है, कैसे मिल्क जो है आयन से जो है बाहर आती है। इस ये पूरा कम्प्लीटली जो है हार्मोनल एक्टिविटी होता है, ये पूरी तरह से हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड करता है। आप कभी-कभी सुने भी होंगे और कहीं-कहीं पढ़े भी होंगे। आपको मैं बता दूं कि जो है एक लीटर दूध को बनने के लिए, एक लीटर मिल्क को बनने के लिए 400 से 500 लीटर ब्लड को जो है टीट से पास होना पड़ता है, गुजरना पड़ता है। जो 400 से 500 लीटर दूध जो, सॉरी, जो ब्लड होती है वो जब टीट को पास आउट कर जाती है, बार-बार उसी से पास होती है, तब जा कर के जो है एक लीटर दूध का निर्माण होता है। तो कितनी वैल्यू रखती है जो है मिल्क का फॉर्मेशन कितना मुश्किल से होता है और कितनी वैल्यू रखती है, ये चीज़ आप यहाँ से समझ सकते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे। 400, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया कि एक लीटर दूध को बनने के लिए कितने लीटर ब्लड को टीट से होके या अयन से होके गुजरना पड़ता है। तो ये ध्यान रखेंगे 400 से 500 लीटर जो है ब्लड को टीट से होकर गुजरने से ही एक लीटर दूध का प्रोडक्शन होता है। ये कम्प्लीटली हार्मोनल एक्टिविटी पे कंट्रोल होता है, हार्मोन्स के ऊपर कंट्रोल होता है। जैसे कई बार ये पूछा गया है कि दूध का निकलना किस हार्मोन्स के कारण होता है, तो उस, मेरे ख्याल से सब लोग जान रहे हैं कि ऑक्सीटोसिन एक हार्मोन होता है जो मिल्क let down के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर ऑक्सीटोसिन जो है एक्टिव है तभी गाय जो है दूध का एक्सक्रीट करेगी या उसको let down करेगी या अयन से बाहर निकालेगी, अदरवाइज वो दूध को बिना ऑक्सीटोसिन के, बिना ऑक्सीटोसिन हार्मोन के एक्टिवेशन के उसको let down नहीं किया जा सकता। ये ऐसा है कि इस हार्मोन का इफेक्ट भी सिर्फ सात मिनट के लिए होता है। आप सुने भी होंगे कि ऑक्सीटोसिन हार्मोन का इफेक्ट सिर्फ सात मिनट के लिए होता है। सात मिनट के बाद ये फंक्शन लेस हो जाती है, ये कार्य करना बंद कर देती है। इसलिए ऐसा कहा जाता है कि जितना भी दूध होता है, जितना भी मिल्किंग होता है काउ से, वो सेवन मिनट्स में, सात मिनट में कंप्लीट कर लेना चाहिए। सात मिनट के बाद जो है दूध दोहन का कार्य नहीं किया जा सकता, मिल्किंग का कार्य नहीं किया जा सकता। बहुत सारी ऐसी होती हैं गायें होती है जिससे पूरी मात्रा में जो हाई मिल्किंग ब्रीड्स होती हैं उनसे दूध नहीं निकल पाता है। कुछ दूध जो है उसके टीट्स में ही रह जाता है, सात मिनट में मिल्किंग का काम पूरा नहीं हो पाता है, वो उसके टीट्स में ही रह जाता है। उसको रिमाइंड मिल्क या अवशेष दूध कहते हैं। ये टोटल milkproduction का जो गाय टोटल दूध दे रही है उसका बारह से चौदह परसेंट तक हो सकता है, एग्जैक्टली नहीं कहा जा सकता, बट कुछ मिल्क जो है, मिल्क कुछ पोर्शन अगर सात मिनट में मिल्किंग कार्य पूरा नहीं किया जाता है वो टीट में क्या हो जाता है, रुक जाता है। उसको अपन आर्टिफिशियली ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन दे के भी निकाल सकते हैं, बट वो एनिमल के लिए बहुत हार्मफुल होता है, इसलिए ऐसा नहीं करना चाहिए। उसको किसी भी कंडीशन पे ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन दे के नहीं निकालना चाहिए, इसका भी ध्यान रखें। ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि गाय को अगर मिल्किंग के टाइम पे अगर डरा दिया जाता है, या मान लो कहीं डर गई गाय, जैसे ही बच्चे ही है, जैसे दिवाली का सीजन है, बच्चे कहीं बाहर फटाका वगैरह जला दिए तो गाय जो है क्या होती है, मिल्किंग के टाइम पे अगर फटाका अगर जला दिए तो डर जाती है, या कोई जाके डंडे से मार दिया, बच्चे डंडे से मार दिया तो डर जाती है। वो क्या करती है, मिल्किंग रोक देती है, वो दूध ले, मिल्क का let down क्या हो जाता है, रुक जाता है, दूध का निकलना क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। ये जो है एंटी ऑक्सीटोसिन हार्मोन के इफेक्ट होने के कारण होता है।
एंटी ऑक्सीटोसिन हार्मोन से मतलब अगर उसको देखा जाए तो उसमें एड्रेनालिन भी होता है, इपिनेफ्रिन भी होता है। ये दोनों हार्मोन जो है एंटी ऑक्सीटोसिन का हार्मोन हार्मोन का कार्य करती है और ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन के प्रभाव को रोक देती है और वो जो है गाय जो है दूध देना बंद कर देती है। ये जो है मेन डिस्टर्बेंस आती है मिल्किंग में। और इसके इस सिस्टम के बारे में अपन डिटेल में आगे किसी क्लास में पढ़ेंगे, मैं इसके बारे में डिटेल में भी किसी क्लास में आपको ज़रूर बताऊंगा, ठीक है। अगर अपन आगे बात करते हैं जो है मिल्क कैसे बनते हैं, मिल्क किससे बना होता है। मैं पहले ही बताया कि मिल्क ब्लड से बना होता है। मैं पहले ही बताया कि 400 से 500 लीटर ब्लड को पास आउट होना पड़ता है, तो ऑब्वियसली ब्लड से ही बनता है। जो जो है दूध बना होता है वो ब्लड से बना होता है। उसमें क्या क्या कंपोजिशन होते हैं, गाय के दूध के रंग सफ़ेद ही क्यों होता है। जैसे अभी बी एच यू में क्वेश्चन आया था, गाय के दूध और भैंस के दूध में छोटा सा डिफरेंस होता है। काऊ का मिल्क जो है बफेलो के मिल्क या भैंस के मिल्क की तुलना में हल्की सी येलोविश होती है, थोड़ी सी पीली होती है। यही क्वेश्चन बी एच यू में पूछा गया था कि गाय के दूध में पीला रंग या हल्का पीलापन किसके कारण से होता है, तो वो जो है वो जो है कैरोटीन के कारण से होता है। उसमें ऑप्शन केसिन भी दिया हुआ था, कैरोटीन भी दिया हुआ था और भी दो ऑप्शंस में दिए हुए थे। तो ये ध्यान रखेंगे, काऊ का मिल्क जो है बफेलो के मिल्क के कंपेयर में हल्की सी पीली होती है, जो कि उसमें कैरोटीन नामक एक पिगमेंट होता है, उसके अवेलेबिलिटी के कारण, उसके प्रेजेंस के कारण उसमें पीलापन बनाए रखती है। ये जो है डिफरेंस होती है काऊ और बफेलो के मिल्क में। काऊ का सॉरी बफेलो का मिल्क क्या होता है, वाइट होता है। बफेलो का मिल्क वाइट होने का रीज़न वो जो है केसिन के कारण होता है। केसिन प्रोटीन ही होता है, प्रोटीन का ही टाइप है केसिन जो है। उस केसिन के अवेलेबिलिटी के कारण जो है बफेलो का मिल्क जो है क्या होता है, वाइट होता है। तो ये ध्यान रखेंगे, दूध में सफ़ेद रंग के लिए केसिन रिस्पॉन्सिबल होता है और लाइट येलो रंग के लिए जो है कैरोटीन जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। ये बी एच यू में आया था इसलिए मैं इसको डिस्क्राइब कर दिया, ठीक है। अगर अपन आगे बात करते हैं कि मिल्क का कंपोजिशन में बता दें, उसमें केसिन होता है, कैरोटीन होता है। उसमें दो टाइप्स के मटेरियल्स आते हैं, एक होते हैं सॉल्युबल, एक होते हैं नॉन सॉल्युबल, और एक होते हैं या एक ऐसा कहा जा सकता है एक सॉलिड और एक लिक्विड। सॉलिड में जैसे जो जो ऐसे मटेरियल्स जो सॉलिड फॉर्म में होती हैं, जो मिल्क में सॉल्युबल होती है, जैसे केसिन हो गई, कैरोटीन हो गई, मिनरल्स हो गए या फैट हो गए, ये सब चीज़ें जो है सॉलिड में होता है। या जो है लिक्विड में अगर बात करें तो पानी, जैसे हर एक पशु के मिल्क में अलग अलग अमाउंट में पानी होता है। जैसे काऊ के मिल्क की बात करें तो काऊ के मिल्क में अप्रॉक्स मेरे ख्याल से 82% समथिंग कुछ वाटर होता है, ठीक है। और अलग-अलग एनिमल्स के मिल्क में अलग-अलग, अ, जो है क्वांटिटी में वाटर पाया जाता है, लेकिन ऑलमोस्ट सारे एनिमल में, ऑलमोस्ट जो पेट एनिमल्स होते हैं, जो पालतू पशुएं होती हैं, गाय भैंस भेड़ बकरी, जिसकी अपन अपने सिलेबस की अगर बात करते हैं, उन सभी के मिल्क में ऑलमोस्ट 80% से ऊपर ही पानी पाया जाता है, उससे कम पानी किसी भी के मिल्क में नहीं होता है। इस चीज़ का भी अपन ध्यान रखेंगे, ठीक है, क्योंकि मिल्क का कंपोजिशन पूछा ही जाता है कि लैक्टोज क्या होता है, काउ के मिल्क में लैक्टोज कितना होता है, प्रोटीन कितना होता है, प्रोटीन होता है तो कौन सा प्रोटीन होता है, मैं बताया कि केसिन प्रोटीन होता है, केसिन कितना परसेंट होता है, 2.75% प्रोटीन होता है, केसिन जो है 2.75% होता है। काउ के मिल्क का बहुत सारा जो है फिजिकल प्रॉपर्टीज़ पूछा जाता है। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ मीन्स जैसे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में क्या क्या आ सकता है, जैसे स्पेसिफिक डेंसिटी होता है, स्पेसिफिक डेंसिटी मीन्स, अ, आपेक्षिक घनत्व जिसको बोलते हैं। गाय का मिल्क अलग होता है, भैंस के मिल्क का अलग होता है, बकरी के मिल्क का अलग होता है, भेड़ के मिल्क का अलग होता है। इसमें सब माइनर डिफरेंस होते हैं। जैसे बकरी में के 1.028 होता है, गाय में 1.030 होता है, भैंस में 1.032 होता है। ये जो है माइनर डिफरेंसेस होती है, ये सब चीज़ें जो है, लेकिन इस ये पूछा जाता है। कभी-कभी क्वेश्चंस ऐसे भी पूछे जाते हैं कि काऊ और बफेलो के, अ, दूध में जो है अपेक्षित घनत्व में क्या डिफरेंसेस होती हैं, कि गाय का दूध का अपेक्षित घनत्व ज़्यादा होता है या भैंस के दूध का अपेक्षित घनत्व ज़्यादा होता है, या दोनों का समान होता है, या दोनों का बराबर होता, या दोनों का कम होता है। इस टाइप से ऑप्शंस में भी पूछे जाते हैं, तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। फ्रीजिंग पॉइंट होता है मिल्क का कि दूध कितने, अ, जो है पॉइंट में, कितने टेम्परेचर में जो है एक, अ, जो है बर्फ़ के रूप में जो है क्या हो जाती है, जम जाती है, तो ये फ्रीजिंग पॉइंट कहलाती है। तो फ्रीजिंग पॉइंट भी, भी मेरे ख्याल से हर साल इससे क्वेश्चंस आते हैं। तो फ्रीजिंग पॉइंट मीन्स ऑब्वियसली वो माइनस में जाएगा, टेम्परेचर जब बिलो 0 डिग्री सेल्सियस होता है तभी जो है वो फ्रिज, फ्रिज होती है या बर्फ़ के रूप में जमती है। इसमें भी क्वेश्चंस कई टाइप से पूछे जाते हैं कि काऊ के, अ, मिल्क का फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है। कभी-कभी एग्जैक्ट टेम्परेचर दिया होता है minus zero point, uh, five five degree Celsius, कभी-कभी दिया जाता है बिलो 0 डिग्री सेल्सियस। तो बिलो 0 डिग्री सेल्सियस, अ, जो है अगर ऑप्शन में है तो ये भी गलत नहीं है, क्योंकि माइनस जीरो पॉइंट फाइव फाइव भी जो है क्या होता है बिलो 0 डिग्री सेल्सियस ही होता है, तो इसको भी आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। ऑलमोस्ट काउ और बफेलो का जो है फ्रीजिंग पॉइंट सेम होता है। काउ का जो है minus, uh, zero point four nine degree Celsius होता है और, उम, बफेलो का minus zero point five zero degree Celsius होता है। तो ये को-, दोनों में कोई ज़्यादा डिफरेंस तो होता नहीं है, तो इसका थोड़ा सा अपन ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये तो मैं बता दिया फिजिकल प्रॉपर्टीज, बहुत सारी चीज़ें होती है, कलर मैं बता दिया, स्पेसिफिक डेंसिटी बता दिया, स्पेसिफिक जो है ग्रेविटी होता है, वो सब चीज़ें जो है जो है मिल्क फैट की डेंसिटी होता है, अमाउंट ऑफ फैट होता है, वसा की मात्रा होता है, ये सब जो है आगे जो है अगर अपन चैप्टर वाइज पढ़ेंगे तो वो उसमें अपन को पढ़ने को मिलेगा। तो ये जो milkproduction 1 में मेनली अपन इसी की बात करते हैं। जैसे milkproduction 2 की बात करते हैं, milkproduction 2 में इन्हीं से बने जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनके बारे में बात करते हैं। इन्हीं से बने प्रोडक्ट्स जैसे अपन अपन देखते हैं, जैसे क्या मिल्क से बहुत सारी प्रोडक्ट्स बनती है, जैसे किसी का फेवरेट प्रोडक्ट कुछ होता है, जैसे घी बनता है, रबड़ी बनती है, आइसक्रीम बनती है, श्रीखंड बनती है, ये सारी चीज़ें सब दूध से ही बनी हुई पदार्थ होती है। और इन्हीं सब चीज़ों का स्टडी जो है, इन्हीं सब चीज़ों का अध्ययन जो है milkproduction 2 के अंतर्गत किया जाता है। ज़्यादातर milkproduction में या तो जो इक्विपमेंट्स होती हैं, जो औजारें होती हैं, जो मिल्क प्रोडक्ट निर्माण करने के लिए यूज़ की जाती हैं, उसका स्टडी किया जाता है। जैसे क्रीम सेपरेटर हो गया, ये क्वेश्चन बहुत बार आया है, पिछले साल भी I think आया था कि क्रीम सेपरेटर का क्या यूज़ है। ये तो नॉर्मल सा चीज़ है, इसके नाम पे ही जो है इसका मीनिंग है, cream separator means cream separate करने वाला। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि दूध से क्रीम निकालने के लिए किस मशीन का उपयोग किया जाता है, तो ऑब्वियसली उसका आंसर क्या होगा, क्रीम सेपरेटर होगा। इसमें कभी-कभी क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि क्रीम सेपरेटर में, क्रीम सेपरेटर जो है किसके प्रिंसिपल पे वर्क करता है, क्रीम सेपरेटर जो है किस सिद्धांत पे कार्य करता है, तो ये भी जो है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के बेसिस पे काम करती है, अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पे कार्य करती है। दो टाइप्स के फोर्स होते हैं, सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपिटल। अब इस चीज़ को ध्यान रखेंगे, ये क्वेश्चन जब पूछा जाता है पीएटी हो गया या किसी भी कॉम्पिटिशन एग्जाम में, तो ये इसी बेसिस पे पूछा जाता है कि सेंट्रीफ्यूगल या सेंट्रीपिटल, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं वहाँ पे, अभिकेंद्रीय या अपकेंद्रीय। तो हमेशा ध्यान रखेंगे जो क्रीम सेपरेटर होता है वो सेंट्रीफ्यूगल या अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पे कार्य करते हैं, ठीक है। सेम एक इक्विपमेंट होता है लैक्टोमीटर। लैक्टोमीटर का यूज स्पेसिफिक डेंसिटी नापने के लिए किया जाता है। गाय के दूध का आपेक्षिक घनत्व नापने के लिए किसका यूज किया जाता है, ये क्वेश्चन अभी पिछले साल ट्वेल्थ के एग्जाम में आया था, जो है ऑब्जेक्टिव पोर्शन में, कि लैक्टोमीटर का यूज क्या किया जाता है और लैक्टोमीटर जो है किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। लैक्टोमीटर जो है मिल्क का स्पेसिफिक डेंसिटी मेजर करने के लिए, आपेक्षिक घनत्व ज्ञात करने के लिए यूज किया जाता है और वो जो है हाइड्रोमीटर के प्रिंसिपल पे कार्य करता है। लैक्टोमीटर जो है हाइड्रोमीटर के सिद्धांत पे कार्य करता है। कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछा गया कि लैक्टोमीटर में कितने तक के नंबर्स या अंक दिए हुए होते हैं। हमेशा ध्यान रखेंगे लैक्टोमीटर में जीरो टू फोर्टी, जीरो से चालीस तक के नंबर दिए हुए होते हैं।
ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। लैक्टोमीटर का, लैक्टोमीटर का एक न्यूमेरिक क्वेश्चन भी आता है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आता है ट्वेल्थ के बोर्ड पे कि, अ, स्पेसिफिक डेंसिटी का जो करेक्शन होता है उसके बेसिस पे, वो भी बहुत इजी है, वो ट्वेल्थ वाले पढ़ते हैं, वो हर साल आता है, इसको भी ध्यान में रखेंगे ट्वेल्थ वाले बिल्कुल। अगर आप हमारे इंस्टीट्यूट में हैं तो हमारे यहाँ भी बताया जाएगा, अगर आप किसी और इंस्टीट्यूट में तो इस क्वेश्चन को आप केयरफुली जो है सॉल्व कीजिएगा, इससे छः नंबर का क्वेश्चन आता ही है और बहुत ईजी है, इसलिए मैं इसको बोल रहा हूँ कि आप इसको ध्यान से करिएगा। अगर किसी बच्चे को प्रॉब्लम होगा तो हमारे कोचिंग इंस्टीट्यूट में निसंकोच आप जो है कांटेक्ट कर सकते हैं, इसके लिए भी आप बेफिक्र रहिए। ठीक है, तो ये milkproduction टू की बात हो गई कि आइसक्रीम कैसे बनाते हैं, घी कैसे बनाते हैं, मक्खन कैसे बनाते हैं, ये सब चीज़ें जो है milkproduction टू में आती है। milkproduction टू के बाद अगर अपन बात करते हैं poultryfarming की, poultryfarming में तो बहुत सारी चीज़ें हैं। मेनली अगर अपन स्टार्ट करते हैं एग से, अंडा बहुत लोगों के माइंड में आता है कि बहुत बच्चे पूछते भी हैं मजाक में, कभी-कभी मेरे भी क्लासेस में पूछे कि सर एग पहले आया कि मुर्गी पहले आई, अंडा पहले आया या मुर्गी पहले आई, ये आपके मन में भी आता है, कॉमन सा क्वेश्चन है, ये मजाक वाला भी क्वेश्चन है, लोग इंटरेस्ट से भी कभी-कभी बच्चे पूछते हैं कि सर वाकई में जो है अंडा पहले आए या मुर्गी पहले आई, ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मैं आपको बता दूँ जो है एग जो है दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है फर्टाइल और एक नॉन फर्टाइल। कुछ बच्चे ऐसा भी पूछते हैं कि सर एग वेज है कि नॉन वेज है, इसके ऊपर भी बहुत सारा मतभेद है कि सर अंडा जो है वेज होता है या नॉन वेज होता है। मैं बता दूं आप लोगों को, एक जो है दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है फर्टाइल और एक होता है नॉन फर्टाइल, एक होता है उर्वर और एक होता है अउर्वर। जो अंडे, जो मुर्गियों का एक हैबिट होता है अंडे देना, अगर ज़रूरी नहीं है कि मुर्गियां क्रॉस करने से ही, मुर्गे के साथ क्रॉस करने के, करने से ही अंडे दे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। विदाउट मेटिंग भी, बिना क्रॉस के भी मुर्गियां जो है अंडे देती हैं, वो नॉन फर्टाइल होती है। जो मार्केट में अपन जो खाने के पर्पज से यूज़ करते हैं वो नॉन फर्टाइल एग होता है, वो जो है कम्प्लीटली नॉन फर्टाइल एग होता है। जो मुर्गियों की जो आदतें होती हैं वो जो है क्या होती है, उसके थ्रू जो वो अंडे दी हुई होती है वो नॉन फर्टाइल होती है, उससे चूजे ही डेवलप नहीं किए जा सकते क्योंकि उसके अंदर एम्ब्रियो नहीं होता है, उसके अंदर भ्रूण नहीं होता है, इसलिए उसको जो है क्या कहा जाता है, अंडे को वेज की कैटेगरी में माना जाता है। अ-, अ-, अभी भी इस पे कई लोगों का कई मत है, लेकिन साइंटिफिक तौर पे देखा जाए तो यही एक डिफरेंस होता है कि वो जो है अपन जो यूज़ करते हैं, अगर फर्टाइल एग का यूज़ करें तो नॉन वेज में आएगा, अगर नॉन फर्टाइल का यूज़ करें तो वो वेज में आएगा। ठीक है, तो ये आपको मैं बता दूं। इसमें कुछ और क्वेश्चंस आते हैं, जैसे एक फ्रेश एग का वेट कितना होता है, एक ताज़े अंडे का वज़न कितना होता है। मेरे ख्याल से आप लोग भी जान रहे होंगे ताज़े अंडे का लगभग वज़न 57 ग्राम के आसपास होता है। एग्जैक्टली तो नहीं कह सकते कि अंडा जो है 57 ग्राम का ही होगा, लेकिन एक अमूमन तौर पे अगर देखा जाए तो एक ताज़े अंडे का वज़न 57 ग्राम होता है अप्रॉक्स, ठीक है। वो 57 ग्राम वाला एग भी जो है वो बहुत अच्छा माना जाता है हैचिंग के लिए। हैचिंग मीन्स अंडे से चूजे को डेवलप करना, अंडे से चूजे प्राप्त करना क्या कहलाता है, हैचिंग कहलाता है। लेइंग क्या होता है, ये दो वर्ड बहुत डिफरेंस होती है, बहुत लोगों के मन में जो है डाउट क्रिएट करती है कि लेइंग क्या होता है, हैचिंग क्या होता है। अंडे देने की प्रोसेस को क्या कहते हैं, लेइंग कहते हैं, एग लेइंग कहते हैं, और उसको जो है सेने की प्रोसेस को भी लेइंग कहते हैं। लेकिन जो हैच करना क्या होता है, उससे जो अंडे के अंडे से जो चूजे अपने को प्राप्त होता है उसको बोलते हैं हैचिंग। इसके लिए भी, हैचिंग के लिए भी दो टाइप्स का जो है हैचिंग होता है। अगर अपन देखा जाए तो जो इंक्यूबेशन जो होता है दो टाइप्स का होता है। अंडे से चूजे बनने में 21 डेज लगता है। मैं आपको एक आ, बताना चाहूँगा कि जो अंडे होते हैं पोल्ट्रीज में, मुर्गियों में जो है 21 दिन लगते हैं अंडे से चूजे प्राप्त होने में। वो दो टाइप्स में भी अपन पढ़ते हैं कि दो टाइप्स के इंक्यूबेशन होता है। जैसे अगर अपन देखा जाए तो पहला इंक्यूबेशन क्या होता है, नेचुरल इंक्यूबेशन। जो मुर्गियाँ होती है वो जो उसमें जो है अंडे सेने का कार्य क्या कौन करती है, जो उनकी कुड़क मुर्गियाँ होती है वो करती हैं। उससे वो जो है क्या करती है, अपने बच्चे जो है अंडे को से करके चूजे विकसित करती है। दूसरा जो क्या होता है वो होता है इंक्यूबेटर के थ्रू या आर्टिफिशियल इंक्यूबेशन। उसमें क्या होती है, इंक्यूबेशन जो है आर्टिफिशियली जो है एक मशीन होता है, इंक्यूबेटर नामक मशीन होता है, उस मशीन में जो है अंडे को रखकर सेया जाता है और 21 दिन में जो है उसमें इंक्यूबेटर में रख के अंडे को सेने से जो मुर्गियाँ जो अंडे होती हैं वो जो है चूजे के रूप में डेवलप हो जाती है। इसमें फर्टाइल एग का उपयोग किया जाता है, इसको भी ध्यान रखेंगे आप। वैसी ब्रूडिंग, चूजे का लालन पालन, जो चूजे होते हैं, जो चिक्स होती हैं, चूजे की मुर्गियों के जो बच्चे होते हैं उसको चिक्स बोलते हैं। उस चिक्स का भी जो है ब्रूडिंग जो है लालन पालन भी, केयर टेकिंग जिसको बोलते हैं, देखभाल, वो भी दो टाइप से किया जा सकता है। दो टाइप से किया जा सकता है इन द सेंस, एक नेचुरल और एक आर्टिफिशियल। नेचुरल में वही प्रोसेस जो उसकी माँ होती है वो उसको अपने बच्चों, अपने चूजों को अपने साथ घुमाती है और वो उसका लालन पालन करती है, ठीक है। इस काम में भारतीय मुर्गियाँ जो होती हैं वो बेस्ट होती हैं, इसका भी ध्यान रखेंगे। और ऐसी मुर्गियाँ जो इस काम में बेस्ट होती है उसको कुड़क मुर्गी बोलते हैं, इसको भी ध्यान रखेंगे, या कुड़क माँ बोलते हैं, ठीक है। तो ये भारतीय मुर्गियाँ जो होती है वो इसमें क्या होती है, बेस्ट होती है, किसमें, चूजों के लालन पालन में, ब्रूडिंग में। ऐसी ऐसी मुर्गियाँ जो ब्रूडिंग का काम बहुत अच्छे से करती है उसको ब्रूडी भी बोलते हैं, B R double O D Y, broody भी कहा जाता है, इसको भी अपन ध्यान में रखेंगे।
उसके अलावा अगर बात करते हैं तो दूसरा ब्रूडिंग का टाइप होता है आर्टिफिशियल। तो आर्टिफिशियल में क्या होता है, एक ब्रूडर नामक एक मशीन होता है। इस मशीन में क्या करते हैं, चूजे को छोड़ दिया जाता है और उसमें जो है चूजे को रख दिया जाता है और चूजे उसमें जो है आसानी से जो है बढ़ते रहते हैं। उसमें उसके लिए फीड रहता है और ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट कर देते हैं कि वो बहुत ही जल्दी और अच्छे फॉर्म में क्या कर लेती है, अपने आप को ग्रो कर लेती है और बहुत ही जल्दी वो बढ़ जाती है। ठीक है, बहुत सारी और जो है ब्रीड्स होती हैं पोल्ट्रीज़ में भी, कुछ इंपॉर्टेंट ब्रीड्स सुने होंगे आप लोग, जैसे कड़कनाथ, बहुत लोग सुने होंगे कड़कनाथ। कड़कनाथ अपने नाम से ही फेमस है। कड़कनाथ जो है ऐसा है, कड़कनाथ जो है पूरे उसका बॉडी पूरा हर एक पार्ट जो है बॉडी का जो है क्या होता है वो काला होता है। इवन वो अगर अंडे भी देती है तो उसका आउटर मेम्ब्रेन भी जो है ब्लैकिश वाइट होता है, थोड़ा सा उसमें उसमें भी जो है ब्लैकिश नेचर दिखाई देता है। उसकी आंखें भी कुछ पोल्ट्रीज देखे होंगे आप, कुछ मुर्गियां देखे होंगे, उनकी आंख में जो है रेड सर्कल होती है, लेकिन कड़कनाथ ब्रीड में बिल्कुल भी रेड सर्कल नहीं होता। उसका जो है बॉडी का इवन जो कॉम्ब होता है, कलगी बोलते हैं, जो उसके सिर पे होता है कॉम्ब जिसको बोलते हैं कलगी, वो भी जो है उसकी जो है ब्लैक कलर की होती है। उसके पीछे रीज़न यही होता है, उसका ब्लड भी ब्लैक कलर का होता है, उसका मीट भी ब्लैक कलर का होता है। वो उसके पीछे का रीज़न यही है कि उसके मिल्क सॉरी उसके जो ब्लड होता है उसमें मेटामाइग्लोबिन नामक एक पिगमेंट होता है। मेटामाइग्लोबिन नामक एक पिगमेंट होता है जो उसके मीट को, उसके ब्लड को, उसके बॉडी के पार्ट्स को क्या कर देता है, ब्लैक कर देता है। ये जो है न्यूट्रिशन पर्पस पे जो है सबसे अच्छी ब्रीड होती है, जो है जो कड़कनाथ ब्रीड होती है वो। ये मेनली जो है कड़कनाथ जो है मध्य प्रदेश के झाबुआ या मिड रीजन में जो है पाया जाता है। ठीक है, छत्तीसगढ़ के कुछ कांकेर जिलों में भी होता है, उधर बस्तर साइड में भी कुछ जिलों में, नारायणपुर, कांकेर, बस्तर इस साइड में पाया जाता है जो कड़कनाथ ब्रीड होती है। एक असील ब्रीड होती है, नाम सुने होंगे असील, कॉक फाइटिंग सुने होंगे, कॉक फाइटिंग मुर्गी लड़ाई जिसको बोलते हैं, मुर्गी लड़ाई के लिए बस्तर प्रसिद्ध है, मुर्गी लड़ाई बस्तर में मुर्गी लड़ाई होती है, सुने होंगे। तो वो जो मुर्गी लड़ाई होता है उसके लिए भी एक असील नाम की एक ब्रीड होती है, असील नाम की एक ब्रीड होती है, वो मुर्गी लड़ाई के लिए फे, फेमस होती है। और ये इसका जो है ओरिजिन जो है लखनऊ होता है, इसलिए इसको कॉक ऑफ लखनऊ भी बोला जाता है, जो है लखनऊ का मुर्गा भी कहा जाता है। ये भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ब्रीड होती है। अंडे के पर्पज़ से देखा जाए तो कौन सा जो है ब्रीड होता है, जो है पोल्ट्री का ब्रीड होता है जो सबसे ज़्यादा एग लेइंग करता है, तो वो जो होता है वाइट लेग हॉर्न होता है। अभी जो ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि सबसे ज़्यादा अंडे का उत्पादन कौन सी ब्रीड करती है, तो वो जो अपन कोर्स की बात करते हैं इलेवन ट्वेल्थ के जो कोर्स से अंडर से बात करते हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। उसके अलावा भी दुनिया में बहुत सारे ऐसे ब्रीड है जो ज़्यादा एग प्रोडक्शन करती है, लेकिन अगर अपन इलेवन ट्वेल्थ के कोर्स बेसिस पे देखा जाए तो मेन जो वाइट लेग हॉर्न होती है वो अप्रॉक्स वन एटी एग जो है एक सौ अस्सी अंडे जो है लगभग देती है वो साल में।
वाइट लेग हॉर्न जो होती है, ठीक है। ये इसका मेनली इसका वाइट लेग हॉर्न का ओरिजिन आई थिंक इटली का कोई रीज़न है, ठीक है। ये सब एग्जॉटिक ब्रीड्स हैं। ज़्यादातर इंडियन ब्रीड्स जो है, इंडियन और एग्जॉटिक का सॉरी पोल्ट्री में डिफरेंस ये है <clears throat> कि इंडियन जो पोल्ट्रीज होती हैं वो मीट के लिए फेमस है, वो मांस के लिए फेमस है। इंडियन जो है देसी मांस, देसी मुर्गियों का जो मांस होता है वो बहुत ही अच्छे स्वादिष्ट और जो है न्यूट्रिशन बेसिस पे भी देखा जाए तो बहुत ही उच्च क्वालिटी की होती है। और अगर अपन जो एग्जॉटिक ब्रीड्स जो होती हैं, जो विदेशी नस्लें होती हैं, वो विदेशी नस्लें जो हैं सिर्फ एग लेइंग के लिए या अंडे उत्पादन के लिए फेमस होती है। उनका एग प्रोडक्शन कैपेसिटी क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है, वन एटी टू हंड्रेड तक का जो है उनका एग प्रोडक्शन कैपेसिटी होता है। मुर्गियों में, मुर्गी पालन में अगर अपन देखा जाए तो उसमें यही सब चीज़ें हैं। एक तो एग के बारे में है, दूसरा उसके ब्रीड्स के बारे में है, पोल्ट्री ब्रीड्स के बारे में है, तीसरा पोल्ट्री राशन के बारे में है, मुर्गियों के आहार क्या खिलाते हैं। तो मुर्गियों के आहार के लिए मेन जो है येलो मेज जो होता है, पीली मक्का जो होती है वो बेस्ट मानी जाती है। ये आप ध्यान में रखेंगे, मुर्गियों को जो है येलो मेज या पीली मक्का जो है उनके आहार के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है, सबसे अच्छा सोर्स है वो उनके आहार के लिए, उनके आहार में कार्बोहाइड्रेट के लिए जो है बहुत अच्छा सोर्स है, ठीक है। आहार में भी उसके बहुत सारे, सभी के आहार में मेनली छः एलिमेंट्स होते हैं, छः आहार के छः तत्व होते हैं, ठीक है। वो छः तत्व जो है क्या होते हैं बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, वसा जिसको बोलते हैं, प्रोटीन, मिनरल्स, वाटर और जो है विटामिन्स। ये छः जो जो एलिमेंट्स होते हैं वो बॉडी के लिए बहुत ही एसेंशियल होते हैं। ये एनिमल्स में भी है, पोल्ट्री में भी है, इसका आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये राशन के चैप्टर में पढ़ते भी हैं कि पशु आहार के या मुर्गी आहार के कितने अवयव होते हैं, तो ये आप ध्यान रखेंगे पशु आहार के छः अवयव होते हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि कितने अवयव होते हैं। कभी-कभी ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सा पशु आहार का एलिमेंट है और कौन सा इनमें से पशु आहार का एलिमेंट नहीं है, तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और अगर अपन बात करते हैं कि poultryfarming में बात करते हैं तो ये तो हो गया आहार के बारे में। पोल्ट्री हाउसिंग सिस्टम से क्वेश्चन आता है। हाउसिंग सिस्टम मीन्स कि कैसे उनको जो है किस घर में रखते हैं, कैसे poultryfarming करने के लिए कैसे हाउस की नीड होती है, ज़रूरत होती है। जैसे मेनली क्या होता है, हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा डीप लीडर सिस्टम का उपयोग किया जाता है, इसको ध्यान रखेंगे। डीप लीडर सिस्टम को जो है वैज्ञानिक विधि या scientific method of poultryfarming भी कहते हैं, ठीक है। डीप लीटर सिस्टम या गहरी बिछावन प्रणाली को जो है वैज्ञानिक विधि के नाम से भी जाना जाता है मुर्गी पालन की, ठीक है। और एक और मेथड होता है जिसको अपन जो है क्या बोलते हैं, पिंजड़ा प्रणाली बोलते हैं, केज सिस्टम बोलते हैं। केज सिस्टम जो है क्या होता है, commercial method of poultryfarming, उसको क्या बोलते हैं अपन, जो है पिंजरा प्रणाली बोलते हैं, वो जो है मुर्गी पालन की व्यावसायिक पद्धति होती है। ये दो मेन जो है क्या होती है, इंटेंसिव सिस्टम का पार्ट होता है, किसमें, हाउसिंग सिस्टम में, पोल्ट्री हाउसिंग। ये दोनों चीज़ का ही ज़्यादातर उपयोग किया जाता है। अब इसको मैं इसीलिए बताया कि एक कॉमर्शियल होता है और एक क्या होता है, एक साइंटिफिक होता है, ठीक है। एक डीप लिटर जो साइंटिफिक मेथड बोलते हैं और कॉमर्शियल मेथड के नाम से केज को जाना जाता है। आज भी आप मार्केट में जाओ तो वहाँ एक केज में ही रखा रहता है, आप देखे होगे, ठीक है। तो इसके पे, इसके बेसिस पे भी आप याद रख सकते हो कि मार्केट में भी अगर केज में ही जो है क्या किया जाता है, सेल किया जाता है, उसके बेसिस पे याद रख सकते हो कि केज सिस्टम को ही कॉमर्शियल सिस्टम के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया। तीसरा होता है फ्री रेंज सिस्टम, खुली या स्वतंत्र विचरण प्रणाली। इसमें जो है जनरली जो विलेज एरियाज होते हैं वहाँ पे क्या करते थे किसान, दो ठो मुर्गियाँ लिए और उसको खाली छोड़ देते हैं और वो मुर्गियाँ अपना जो है कुछ कुछ खा के जो हमारे एनवायरनमेंट में रखी हुई है उसको खा के अपना लाइफ जो है सर्वाइव करते रहती है, ठीक है। ये हाउसिंग सिस्टम है। पोल्ट्री में फिर आते हैं अपन लास्ट में अगर देखा जाए तो डिसीज़ आती है। तो पोल्ट्री अगर डिसीज़ की बात करते हैं तो पोल्ट्री मुर्गियों में बहुत सारे, जैसे रानीखेत डिजीज़ होती है, बहुत खतरनाक, नाम तो बहुत अच्छा है लेकिन वो डिजीज़ उतना ही ज़्यादा खतरनाक है, ठीक है। रानीखेत डिजीज़ होती है, इसको न्यूकेसल्स भी नाम से जाना जाता है और ये खतरनाक डिजीज़ होती है। इसमें बॉडी पैरालाइज्ड हो जाता है और एक वायरस होता है ए ओ सी वायरस जिसको बोलते हैं, उस वायरस के अटैक के कारण जो है वो मुर्गियाँ क्या हो जाती है, पैरालाइज्ड हो जाती है और मर जाती हैं। रानीखेत डिजीज़ में यही होता है, ठीक है। उसके अलावा ये बहुत सारे डिजीज़ हैं, रानीखेत के अलावा भी बहुत सारे डिजीज़ हैं, जैसे बी डब्ल्यू डी डिजीज़ है, बेसिलरी वाइट डायरिया जिसको बोलते हैं, सी आर डी डिजीज़ है, क्रॉनिक रेस्पिरेटरी डिजीज़ है, है ना। ये सब जो है उसमें लगने वाले डिजीज़ है। ये कभी अपन poultryfarming जब चैप्टर पढ़ेंगे डिजीज़ के बारे में तब इसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये है ऑल अबाउट मेरे ख्याल से एनिमल के मैं सारे इंपॉर्टेंट्स जो है इलेवेंथ में भी जो ट्वेल्थ में भी दोनों जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको जितना मेरे से हो पाया मैं उसको आपसे शेयर किया, और जो बच गया है उसको अगर अपन आगे कभी और किसी क्लास में ज़रूर शेयर करेंगे। आपको कभी भी किसी भी हमारे कोचिंग में किसी भी स्टूडेंट को, कोई बाहर का भी स्टूडेंट है, ऐसे जगह का भी स्टूडेंट है जिसको एग्रीकल्चर का प्रॉपर नॉलेज नहीं मिल पा रहा है, तो वो कभी भी हमारे स्टूडेंट हमारे कोचिंग इंस्टीट्यूट में कॉल करके निसंकोच पूछ सकते हैं कि सर मेरे को ये पढ़ने में प्रॉब्लम आ रही है, ये आप मेरे हेल्प कर देते मेरे लिए अच्छा हो जाता है। बिल्कुल उसका हमारे कोचिंग के माध्यम से हेल्प किया जाएगा और उसके क्वेश्चन का प्रॉपर रिप्लाई दिया जाएगा। इसमें नीचे कमेंट्स बॉक्स में अगर भी आप लिख सकते हैं कि सर मेरे को इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही है, आप थोड़ा सा हेल्प कर दीजिए, तो कोई ना कोई जो है, या तो मैं हूँ या मेरे को कोचिंग का कोई स्टाफ हो या कोई ना कोई आपके हेल्प ज़रूर करेंगे, ठीक है। इसी, इसी सब जानकारी के साथ मैं आज आपका क्लास ख़त्म करता हूँ। Thank you, thank you very much.